जवि मातादी नवरात्र के दूसरे दिन मा ब्रह्म चार्णी की पूजा अरचना की जाती है साधा किस दिन अपने मन को मा के चर्णों में लगाते हैं ब्रह्म का आर्थ है तपस्या और चार्णी का आर्थ है आच्रन करने वाली इस प्रकार ब्रह्मचारनी का अर्थ हुआ तब का आच्छन करने वाली इस दिन सालग का मन सवादिस्ठान चक्र में स्थित होता है इस चक्र में आवस्थित मन वाला योगी करपा और भक्ती को प्राप्त करता है ब्रह्मचार्णी का अर्थ है वह जो असीम अनंत में विद्वान है गतिमान है एक उर्जा जो न तो जड़ है न निश्क्री है किन्तु वह तो अनंत में विश्ण करती है यह बात समझना अती महत्वपूर्ण है एक गतिमान होना दूसरा विद्वान होना यही ब्रह्मचार्ण का अर्थ है इसका अर्थ यह भी है कि तुक्षता निम्नता में न रहना अभितु पूर्णता से रहना ब्रह्मचार्णी सरो व्यापक चेतना है देवी मा ब्रह्मचार अनुशासन का प्रतीक हैं किसी भी काम में सफलता के लिए दूसरी अनिवाद यावशकता है अनुशासन यदि हमारे जीवन में अनुशासन नहीं है तो हम अपने कार्यों में सफल नहीं हो सकते लक्ष को प्राप्त करने के लिए अनुशासन एक अनिवाद तत्तो है तो इसक वो सफलता प्राप्त करने हैं, तो मां बर्मचार नहीं से सीखें, जीवन में कैसे अनुसासन ले करके आएं। जये फ्माता दीर!